हेलो एवरीवन, आज की हमारी न्यूज़ है। दूरदर्शन के कार्यक्रम से निराश होकर राजीव गांधी ने शुरू करवाए थे रामायण और महाभारत। कोरोना के संकेत के दौरान जब देश भर में लॉकडाउन की घोषणा हुई थी तो दूरदर्शन ने रामायण और महाभारत समेत कई पुराने पर बेहद लोकप्रिय रहे सीरियल चलाने का फैसला लिया। 28 मार्च से रामानंद सागर निर्देशित रामायण को दूरदर्शन के नेशनल चैनल पर दिखाया जाने लगा और बी आर चोपड़ा निर्देशित महाभारत को डीडी भारती पर। टेलीकास्ट होने के पहले ही सप्ताह में दूरदर्शन के दर्शकों की संख्या में अभूतपूर्व बढ़ोतरी दर्ज की गई। प्रसार भारती ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी कि दूरदर्शन के दर्शकों की संख्या में इस दौरान 650 फ़ीसदी का इजाफा हुआ। दूसरे सप्ताह में भी दर्शकों की संख्या बनी रही और लोग रामायण और महाभारत को देखते रहे। यह तब हो रहा है जब कुछ निजी चैनल भी अलग अलग समय पर अलग अलग लोगों के निर्देशन में बनी रामायण और अन्य धार्मिक सीरियल दिखा रहे हैं। इससे तो एक बात का पता चलता है कि दूरदर्शन पर अगर अच्छा कंटेंट दिखाया जाए तो उसके पास दर्शक आएँगे। दूरदर्शन को अगर प्रोफेशनल तरीके से चलाया जाए और योजनाबद्ध तरीके से सीरियल बनवाकर प्रसारित किए जाएँ तो उसको चलाने के लिए प्रत्यक्ष रूप से सरकारी मदद की और अप्रत्यक्ष रूप से करदाताओं के पैसे की मदद नहीं चाहिए होगी। उसके अपने कार्यक्रमों कार्यक्रमों से मिलने वाली धनराशि से न केवल वो अपना खर्च निकाल सकता है, बल्कि मुनाफा भी कमा सकता है। लेकिन अभी जिस तरह से रामायण का प्रसारण हो रहा है, उसको देखकर तो यही लगता है कि दूरदर्शन में प्रोफेशनलिज्म का अभाव है। कभी यह सीरियल नियत समय से दस मिनट पहले ख़त्म हो जा रहा है तो कभी नियत समय से बीस मिनट अधिक दिखाया जाता है। कभी कोई एपिसोड दोहराया दिया जाता है तो कभी रिकैप के नाम पर दस मिनट तक एक दिन पहले दिखाए गए एपिसोड को रिपीट किया जाता है। शुरुआती एपिसोड में इस तरह की बात समझ में आती है, लेकिन दो सप्ताह बीत जाने के बाद भी इस तरह से दिखाया जाना विशुद्ध रूप से लापरवाही और प्रोफेशनलिज्म की कमी की ओर इशारा करता है। शुक्रवार को रामायण रात दस बजे, रात दस बजकर बीस मिनट तक दिखाया गया। इसकी वजह से रात दस बजे दिखाए जाने वाले सीरियल का समय बदल दिया गया। इस बारे में प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर ने ट्वीट किया कि रामायण के एपिसोड की लंबाई अधिक है और रात दस बजे की सीमा को ध्यान में रखकर एडिट करने में महत्वपूर्ण सीन।
के गुम जाने का खतरा है और अगर पूरा एपिसोड दिखाया जाता है तो चाणक्य के दर्शकों को प्रतीक्षा करनी होती है। सवाल एडिट करने का है ही नहीं, सवाल कट प्याविट्स निकालकर ब्रेक लेने का है। रामानंद सागर की जीवनी में उल्लेखित तथ्यों के मुताबिक रामायण का एक एपिसोड 35 मिनट का है। ऐसा प्रतीत होता है कि अभी दिखाए जा रहे रामायण में मूल सीरियल के दो एपिसोड को जोड़कर दिखाया जा रहा है, क्योंकि अवधि सत्तर मिनट और विज्ञापन जोड़कर अस्सी मिनट तक पहुँच जा रहा है। बगैर एडिट किए भी ऐसे कितने ही कट प्रिंट सीरियल में हैं जहाँ स्टिंग लगाकर ब्रेक किया जा सकता है। लेकिन इसके लिए दूरदर्शन के किसी जिम्मेदार व्यक्ति को सारे एपिसोड देखने होंगे। लेकिन लगता है रामायण के निर्माण के समय दूरदर्शन जैसा था वैसा ही है और वह बहुत कुछ बदला नहीं है। दूरदर्शन से क्यों निराश थे राजीव? रामायण सीरियल के निर्माण के दौरान आने वाली बाधाओं का रामानंद सागर के पुत्र प्रेम सागर ने विस्तार से ज़िक्र किया है। हुआ यह कि राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे तो एक दिन वो काम करके घर लौटे और टीवी देखने लगे। दूरदर्शन पर चलने वाले कार्यक्रमों से उनका, उनको निराशा हुई। उन्होंने तत्कालीन सूचना और प्रसारण मंत्री वी एन गाडगिल को फ़ोन लगाकर शिकायत की। गाडगिल को सलाह दी कि दूरदर्शन को अपने कार्यक्रमों में विविधता लानी चाहिए और उसको पौराणिक ग्रंथों और दर्शन पर आधारित सीरियल बनाने चाहिए। इस क्रम में राजीव गांधी ने रामायण और महाभारत का नाम लिया। गाडगिल ने प्रधानमंत्री की बात सुनी और सरकारी कामकाज की पद्धति अपनाते हुए सूचना और प्रसारण सचिव एस एस गिल को प्रधानमंत्री की भावना से अवगत करा दिया। सूचना और प्रसारण सचिव ने इसको आगे बढ़ाते हुए दूरदर्शन के अधिकारियों को बता दिया। अन में प्राइवेट प्रोड्यूसर्स की स्कीम बनाई गई और रामानंद सागर से रामायण बनवाने को कहा गया। उनसे कहा कि चार एपिसोड का पायलट प्रोजेक्ट बनाकर पेश करें। चोपड़ा ने बनाकर दे दिया, लेकिन उस पर कोई फैसला नहीं हो पा रहा था। अगले वीडियो में हम देखेंगे गाडगिल के अलावा दूरदर्शन के उस वक्त के डायरेक्टर जनरल भास्कर घोष एक तरफ़ तो प्रधानमंत्री को खुश करना चाहते थे, लेकिन रामायण का प्रसारण दूरदर्शन पर हो, इसकी राह में बाधा भी डाल रहे थे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.